हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है बहुत ही बढ़िया होंगे। गाइस आज हम पढ़ने वाले हैं जनरल स्टडीज का practice set नंबर 50। यहाँ आपको प्रोवाइड होते हैं 20 क्वेश्चन और एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूं जिसका आंसर आपने कमेंट बॉक्स में कमेंट करना होता है। ये सभी क्वेश्चन रेलेवेंट क्वेश्चन है LT grade exam paper first के लिए, तो इन क्वेश्चनों को आपने नोट्स बनाना है और साथ के साथ याद करते चलना है। इन क्वेश्चनों को आप पीडीएफ में भी डाउनलोड कर पाएंगे हमारे Telegram channel next fame से। साथ ही आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी मिल जाएगा। स्टार्ट करते हैं अपनी आज की क्लास को। फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा धातु प्लास्टर ऑफ पेरिस में पाया जाता है? राइट आंसर क्या होगा इसका? कैल्शियम धातु प्लास्टर ऑफ पेरिस में पाया जाता है। और कैल्शियम का एटॉमिक नंबर कितना होता है? 20, और एटॉमिक मास कितना होता है? 40। वहीं आपको प्लास्टर ऑफ पेरिस से याद रखना है कि प्लास्टर ऑफ पेरिस का फॉर्मूला क्या होता है, तो वह होता है calcium sulphate point one by two H two O, plaster of Paris का फॉर्मूला होता है। और इसको क्या कहा जाता है? कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट भी कहा जाता है। साथ ही आपको एक क्वेश्चन और यहां से याद रखना है कि जिप्सम का फॉर्मूला क्या होता है, तो जिप्सम का फॉर्मूला होगा calcium sulphate point two H two O. यह जिप्सम का फॉर्मूला है और फॉर्मूले भी कई बार पूछ लिए जाते हैं एग्जाम में। इसको क्या बोला जाएगा? Dihydrate, calcium sulphate dihydrate. Next question है, मछली के हृदय में कितने कक्ष होते हैं, यानी कि फिश के हार्ट में कितने चैम्बर्स होते हैं? राइट आंसर इसके दो चैम्बर्स होते हैं फिश के हार्ट में। कौन कौन से होगा? एक ऑट्रियम होगा और दूसरा वेंट्रिकल्स होता है मछली के हार्ट में। वहीं और आपको पार्ट्स की यदि बात करें तो पार्ट्स में चार देखने को मिल सकता है, साइनस मिल सकता है और वेनसस, एट्रियम और वेंट्रिकल। बट चैम्बर्स की बात होगी तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? दो। और ह्यूमन हार्ट में कितने चैम्बर होते हैं? तो फोर चैम्बर होते हैं ह्यूमन हार्ट में, दो ऑट्रियम होता है और दो वेंट्रिकल्स होता है। यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेडी विद द लैंप के नाम से किसे जाना जाता है? राइट आंसर फ्लोरेंस नाइटिंगेल को लेडी विद द लैंप के नाम से जाना जाता है। क्रीमियाई युद्ध के दौरान फ्लोरेंस नाइटिंगेल ने क्या किया था? वहां के सैनिकों की, घायल सैनिकों की सेवा की थी और ये रात के समय हाथ में लैंप लेकर चलती थी, जिसके कारण इनका नाम क्या पड़ जाता है? लेडी विद द लैंप. यह आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत में पहले आम चुनाव कब आयोजित किए गए थे? इसका राइट आंसर क्या है? उन्नीस सौ इक्यावन बावन। भारत को आजादी कब मिलती है? 15 अगस्त उन्नीस को भारत आजाद होता है। और पहले आम चुनाव कब होते हैं? 25 अक्टूबर 1951 से लेकर 21 फरवरी उन्नीस सौ बावन तक पहले आम चुनाव होते हैं, जिसमें चार सौ नवासी सीटों में से तीन सौ चौसठ सीट कौन जीतता है? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जीतती है तीन सौ चौसठ सीट। यह आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और साथ ही एक क्वेश्चन और याद रखना है कि पहली लोकसभा का गठन कब हुआ था? 17 अप्रैल उन्नीस सौ बावन को पहली लोकसभा का गठन हुआ था। यह आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोलाइड क्या है? तो राइट आंसर, कोलाइड एक विसमांगी मिश्रण है, यानी कि हेट्रोजीनियस मिक्सचर है कोलाइड। और कोलाइड के जो पार्टिकल्स होते हैं वो सॉल्यूशन से बड़े होते हैं और सस्पेंशन से छोटे होते हैं, यानी कि विलयन से बड़े होंगे और निलंबन से छोटे होते हैं कोलाइड के पार्टिकल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किसी भी राज्य का मुख्यमंत्री बनने के लिए न्यूनतम आयु सीमा क्या है? राइट आंसर 25 साल होती है न्यूनतम एज। और वहीं आपको यह भी याद रखना है कि विधान परिषद में मेंबर बनने के लिए कितनी एज चाहिए, तो वहां चाहिए 30 साल। और एक क्वेश्चन, लोकसभा में मंत्री बनने के लिए, लोकसभा का मेंबर बनने के लिए कितनी एज चाहिए आपको, तो 25 साल। और राज्यसभा का मेंबर बनना है तो यहाँ पर आपको चाहिए 30 साल। यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाराजा जय सिंह द्वितीय ने कितने शहरों में जंतर मंतर का निर्माण करवाया था? राइट आंसर 5 शहरों में महाराजा जय सिंह द्वितीय ने जंतर मंतर का निर्माण कराया, जिसमें दिल्ली, मथुरा, बनारस, जयपुर और उज्जैन शामिल हैं। इनको आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बंगाल सती अधिनियम अठारह सौ उनतीस किस गवर्नर जनरल द्वारा लागू किया गया था? Right answer Lord William Bentinck के द्वारा इस अधिनियम को लागू किया जाता है और इसमें अहम भूमिका निभाई थी राजा राम मोहन राय ने, जो कि एक सोशल रिफॉर्मर थे। यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा। और राजा राम मोहन राय से याद रखना है कि राजा राम मोहन राय ने 1828 में ब्रह्म समाज की स्थापना की थी। यह वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और कई बार एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सविनय अवज्ञा आंदोलन कब प्रारंभ हुआ था? राइट आंसर 12 मार्च 1930 को सविनय अवज्ञा आंदोलन का प्रारंभ होता है और इसकी शुरुआत दांडी आंदोलन से होती है, दांडी मार्च से होती है, जो कि साबरमती आश्रम से लेकर समुद्र तट के निकट दांडी गांव तक पहुंचना था, जिसमें गांधी जी और उनके सहयोगी 24 दिनों की यात्रा करते हैं और 16 से 19 किलोमीटर डेली चलते हैं। साबरमती से दांडी तक यह यात्रा थी, इसको आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हैली धूमकेतु लगभग कितने वर्षों में एक बार दिखाई देता है? यानी कि जो हैली कॉमेट है वह कितने सालों में एक बार दिखाई देता है? राइट आंसर 76 साल में वह एक बार दिखाई देता है और इसका जो आंसर होगा 75 से 76, यानी कि 76 साल लिया जाता है। और यह कब दिखाई गया था लास्ट टाइम में? तो यह दिखा था उन्नीस सौ में लास्ट टाइम दिखाई दिया था और नेक्स्ट टाइम कब दिखाई देगा? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? 2061 में हेली धूमकेतु दिखाई देगा नेक्स्ट टाइम। यह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी के बाह्य पटल पर उपलब्ध दूसरा प्रचुर तत्व कौन सा है? यानी कि सरफेस पे जो एलिमेंट्स पाया जाता है सबसे ज्यादा कौन सा है? तो वह है ऑक्सीजन। और सेकंड नंबर पर कौन सा एलिमेंट आता है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? सिलिकॉन सेकंड एलिमेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 19वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में नव हिंदूवाद के सर्वश्रेष्ठ प्रतिनिधि कौन थे? राइट आंसर स्वामी विवेकानंद हिंदूवाद के सर्वश्रेष्ठ प्रतिनिधि थे। और स्वामी विवेकानंद से आपको याद रखना है कि इनका रियल नेम क्या था, तो राइट आंसर नरेंद्र नाथ दत्त इनका रियल नेम था। और इनके गुरु का नाम क्या था? परमहंस इनके गुरु का नाम था, रामकृष्ण परमहंस। वहीं आपको यह याद रखना है कि अठारह सौ तिरानवे में इन्होंने शिकागो सम्मेलन में भारत का प्रतिनिधित्व किया था। और साथ ही एक क्वेश्चन और याद रखना है कि अठारह सौ संतानवे में इन्होंने रामकृष्ण परमहंस मिशन की स्थापना की थी 1 मई अठारह सौ संतानवे को कोलकाता में। यह भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाष्पीकरण की दर बढ़ती है। आप कपड़े सुखाते हैं तो क्या करते हैं? कपड़े को फैलाते हैं। तो जब एरिया बढ़ा दिया जाएगा तो वाष्पीकरण की जो दर होगी, रेट होती है, वो बढ़ जाती है। तो सतह क्षेत्र बढ़ाने से वाष्पीकरण क्या होता है? बढ़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह मुख्यतः किस कारण से असफल रहा? तो राइट आंसर क्या होगा? किसी सामान्य योजना और केंद्रीय संगठन की कमी, यानी कि योजना की कमी थी और साथ ही उसमें नेतृत्व की कमी थी, जिसके कारण अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह असफल रहा। और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को आजादी के लिए लड़ा गया पहला युद्ध किसने कहा था? वीर सावरकर ने। यह क्वेश्चन भी आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1938 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष निर्वाचित हुए थे। राइट आंसर सुभाष चंद्र बोस भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में निर्वाचित हुए थे। वहीं आपको राष्ट्रीय कांग्रेस से याद रखना है कि इसकी स्थापना कब हुई थी? अठारह सौ पिचासी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी। और इसकी स्थापना किसने की थी? एलन ऑक्टावियन ह्यूम ने। और पहले अध्यक्ष कौन थे? व्योमेश चंद्र बनर्जी। यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और सुभाष चंद्र बोस को उन्नीस सौ उनतालीस में भी राष्ट्रीय कांग्रेस सभा का अध्यक्ष चुना जाता है, परंतु कांग्रेस और गांधी जी के विरोध के कारण उन्हें त्यागपत्र देना पड़ता है। यह भी आप याद रख लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? राइट आंसर बृहस्पति ग्रह सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह है और यह सूर्य से पांचवा ग्रह है, इसको भी आपने याद रखना है। और बृहस्पति का उपग्रह यानी कि सैटेलाइट गैनीमेड सबसे बड़ा सैटेलाइट है, यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा। सूर्य के सबसे निकट ग्रह कौन सा है? बुध, उसके बाद है शुक्र, देन पृथ्वी, फिर मंगल और बाद में आता है बृहस्पति, इसको भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने बंगाल में द्वैत शासन प्रणाली को समाप्त किया था? राइट आंसर वॉरेन हेस्टिंग्स ने द्वैत शासन को समाप्त किया था। और इसको लागू किसने किया था? रॉबर्ट क्लाइव ने इसको लागू किया था। यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने आत्मीय सभा की स्थापना की थी? राइट आंसर राजा राम मोहन राय ने 1815 में कोलकाता में आत्मीय सभा की स्थापना की थी। वहीं राजा राम मोहन राय से याद रखना कि 1828 में ब्रह्म समाज की स्थापना भी किसने की थी? राजा राम मोहन राय ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सौर मंडल का सर्वाधिक गर्म ग्रह कौन सा है? राइट आंसर शुक्र ग्रह सौर मंडल का सर्वाधिक गर्म ग्रह है। और शुक्र से आपको याद रखना है कि शुक्र सूर्य से दूसरा ग्रह है और वहीं शुक्र का कोई भी सैटेलाइट नहीं है। शुक्र को पृथ्वी की बहन के नाम से भी जाना जाता है और वहीं शुक्र को सांझ का तारा, भोर का तारा के नाम से भी जाना जाता है। सबसे चमकीला ग्रह के नाम से भी जाना जाता है शुक्र को। यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान को संविधान सभा के द्वारा कब अपनाया गया? राइट आंसर इसका क्या है? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास, 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास या फिर 26 जनवरी 1950। क्या है राइट आंसर? कमेंट बॉक्स में आपने कमेंट करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन जिसको मैंने आपसे लास्ट क्लास में पूछा था उसका राइट आंसर क्या है? इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? राइट आंसर भगत सिंह ने इनकलाब जिंदाबाद का नारा दिया था। और भगत सिंह को फांसी कब होती है? 23 मार्च 1931 को भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को फांसी हो जाती है। इसको भी आपने याद रखना है। सो गाइस ये थे जनरल स्टडीज 49 के क्वेश्चंस और ये वेरी इंपॉर्टेंट और रेलेवेंट क्वेश्चन है एलटी ग्रेड एग्जाम के लिए। So guys thank you very much, share and subscribe. Next fame, best of luck.